Hello everyone, welcome to three layer study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की, लेकिन उससे पहले कुछ कहना चाहूँगा कि हम इस पर उन तमाम टॉपिकों पर सीरीज निकालने वाले हैं जो व्यापम के फेवरेट टॉपिक होते हैं। जी हाँ दोस्तों, यह पहला वीडियो है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, लेकिन हम आगे भी जो व्यापम के लाडले कहे जाते हैं उन तमाम जो टॉपिक है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो लोग व्यापम की लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं उन्हें इसका एहसास होगा या उन्हें मालूम होगा कि व्यापम के कुछ फेवरेट टॉपिक होते हैं, जैसे कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, खजुराहो के मंदिर, ताप्ती, नर्मदा या क्षिप्रा या सिंहस्थ का मेला, ऐसे कुछ टॉपिक हैं जो व्यापम हर अपने अपने हर एक एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन लेता है। अब दोस्तों, अगर ऐसा नहीं है कि एक एग्जाम में एक ही क्वेश्चन होता है, हर एक शिफ्ट में वहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, अगर एक ही टॉपिक से अगर हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन उठाए जाते हैं तो वो जो टॉपिक होता है वो काफ़ी डीपली स्टडी के लिए हो जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैं उन तमाम टॉपिकों को इतना डीप ले जाऊंगा कि आपको वहाँ से अगर उतना ही पढ़ लो तो कहीं और पढ़ने की ज़रूरत ना हो। तो दोस्तों, इससे क्या होगा कि हम जो अंदाज़ा लगाते हैं, जैसे कि हम उन चीज़ों को पढ़ते, जैसे हमने कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पढ़ा, थोड़ा बहुत पढ़ा, लेकिन अगर यहाँ से डीपली क्वेश्चन आता है तो हमें सिर्फ अंदाज़ा लगाना होता है या यूँ कहूँ कि तुक्का लगाना होता है, इससे हम बच सके, क्योंकि ये जो हैं ये बेसिक स्टैटिक जीके के अंतर्गत आता है और इनसे अगर हमारे नंबर नहीं आते हैं तो काफ़ी बुरा होता है। तो दोस्तों, आशा है आपको ये सीरीज पसंद आएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक कर कर जरूर जाएं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो लोग हमसे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, अगर कान्हा की बात करें तो यह इतना महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है? दोस्तों, यह मध्य प्रदेश का प्रथम अभ्यारण्य है और साथ ही प्रथम उद्यान व प्रथम प्रोजेक्ट टाइगर इसे कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, यह जो मध्य प्रदेश का है यह प्रथम अभ्यारण्य है, प्रथम उद्यान है और प्रत्येक प्रथम जो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल होने वाला पहला उद्यान है। तो तीनों क्वेश्चन यहाँ से महत्वपूर्ण होते हैं। अगर बात करें इसके क्षेत्रफल की तो यह राष्ट्रीय पार्क 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसका अब जो है क्षेत्रफल भी पूछा जाने लगा है, तो हर एक पॉइंट पे आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप इसे नोट भी कर सकते हैं और नोट्स भी बना सकते हैं। बात करें, यह क्षेत्र घोड़े के पैरों का आकार का है। यहाँ दोस्तों, अगर इसके क्षेत्रफल की बात करते हैं हम तो यह जो घोड़े के पैर होते हैं उसके जैसा दिखाई देता है और यह हरित क्षेत्र सतपुड़ा की पहाड़ियों से घिरा हुआ है।
आगे बात करें इन पहाड़ियों की अगर ऊंचाई की तो साढ़े चार सौ से नौ सौ मीटर तक इनकी ऊंचाई होती है। जी हाँ दोस्तों, इनकी जो ऊंचाई है वो साढ़े चार सौ से साढ़े नौ सौ मीटर तक इनकी ऊंचाई है। आगे बात करें इसके अंतर्गत बंजर और हेलन घाटियाँ आती है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं दोस्तों, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुके हैं ये कि बंजर और हेलन घाटियाँ कहाँ स्थित है या किस नेशनल पार्क के अंतर्गत आती है, तो यह कान्हा राष्ट्रीय पार्क के अंतर्गत आती है। और अगर इनकी बात करें तो इन्हें पहले मध्य भारत में प्रिंसेस क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो अठारह सौ उनहत्तर और 1910 ईस्वी तक अगर इस क्षेत्र की बात करें तो यह अंग्रेजों का शिकार का स्थल हुआ करता था। स्वतंत्रता के पहले जब अंग्रेज यहाँ पर शिकार करते थे और इसलिए इसे काफ़ी जंगल था और इसे रिजर्व की वहीं से प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी थी। फिर दोस्तों इन्होंने क्या करा कि कान्हा को 1933 में अभ्यारण्य के तौर पर स्थापित कर दिया गया। काफ़ी महत्वपूर्ण यह प्रश्न है, एग्जाम का मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब बात करें आगे तो इसे 1955 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया था। दोनों सन हमें याद रखना है कि 1933 में तो इसे अभ्यारण्य के तौर पर स्थापित किया और 1955 में राष्ट्रीय उद्यान के तौर पर इसे स्थापित किया। दोस्तों इसे भी याद रखना आसान है कि 33 और 55 दोनों में डबल, एक तरफ उन्नीस सौ डबल तीन है और उन्नीस सौ डबल पाँच है, तो 33 में इसे अभ्यारण्य घोषित किया गया और 1955 में मतलब डबल पाँच में इन्हें राष्ट्रीय वन राष्ट्रीय पार्क घोषित कर दिया गया। आगे बात करें तो यह अनेक पशु पक्षियों को संरक्षित किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अनेक पशु पक्षी और कई कीड़े मकोड़े या कई जीव जंतुओं की यहाँ पर प्रजाति संरक्षित की जा रही है। और जो खासकर जो काले हिरण हैं जिन्हें हम कृष्ण मृग कहते हैं और जो बारहसिंघा की प्रजाति है वह इसके लिए काफ़ी फेमस है यह राष्ट्रीय पार्क। आगे बात करें तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला टाइगर रिजर्व है जिसने 2017 में अपना शुभंकर जारी किया था। यह भी क्वेश्चन कई एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो 2017 में इन्होंने अपना शुभंकर जारी किया था जिसे हम भूर सिंह द बारहसिंघा के नाम से जानते हैं। और दोस्तों अगर इसके डिजाइन की बात करें तो इसका जो डिजाइन बनाया वो रोहन चक्रवर्ती द्वारा इसे डिजाइन किया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो बाघों की सर्वाधिक जनसंख्या भी कान्हा में ही पाई जाती है। या दोस्तों अगर यहाँ पर बाघों की संख्या की बात करें तो यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है। यहाँ पर हालो और बंजर घाटी स्थित है, काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है हालो और बंजर घाटी कहाँ है, तो वह कान्हा में स्थित है। आगे बात करें तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में बामनी दरार को सूर्य सूर्यास्त पॉइंट के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, वहाँ पर एक मतलब स्थल है कि वहाँ पर सूर्यास्त पॉइंट होता है, जैसे कि पचमढ़ी में होता है, और भी स्थानों पर होता है, लेकिन अगर कान्हा की बात करें तो जो सूर्यास्त पॉइंट है वह बामनी दरार के नाम से जाना जाता है, तो इसे भी नोट कर लें। आगे बात करें कान्हा राष्ट्रीय पार्क से बंजर व सुपूर्ण नदियां प्रभावित होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं, अक्सर एग्जाम में नदियों से भी पूछे जाते हैं कि इसके अंदर से कौन सी नदियां बहती है। तो कान्हा जो राष्ट्रीय पार्क है वहाँ से बंजर एवं सुपूर्ण नदियाँ प्रभावित होती है। ज़्यादा बड़ी नदियाँ नहीं है लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो जाती है। तो बंजर और सुपूर्ण नदियाँ यहाँ से प्रभावित होती है। आगे बात करें बारहसिंघा को कान्हा का गहना कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, यह क्वेश्चन काफ़ी ढूंढने के बाद मिला, इसलिए इसे नोट डाउन जरूर करें कि जो बारहसिंघा है उसे कान्हा का गहना कहा जाता है। आगे बात करें कान्हा में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो दोस्तों कान्हा जो पार्क है उसमें जो पेड़ पौधे होते हैं उसमें उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन जो है पाए जाते हैं। और साथ ही कान्हा का लोकप्रिय वन इंडियन गोस्ट ट्री भी वहाँ पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, यह अपने इंडियन घोस्ट ट्री के नाम के लिए भी काफ़ी फेमस है और यह कान्हा नेशनल पार्क में यह जो ट्री है या पेड़ है पाया जाता है। आगे बात करें विश्व बैंक की सहायता से पार्क इंटरप्रेशन योजना शुरू की गई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो पार्क इंटरप्रेशन योजना है कान्हा राष्ट्रीय पार्क में शुरू की गई है। तो दोस्तों आशा है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए या आपके उपयोगी के तौर पर इसे देखा जाए तो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो लोग हमसे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों आगे मैं इसी प्रकार के सारे टॉपिकों पर वीडियो कवर करूंगा और आप तक वह वीडियो पहुंचती रहे। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।